विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और तरक्की के लिए करवा चौथ का व्रत रखती हैं। इसके साथ ही मनचाहा पति पाने के लिए कुंवारी कन्याएं भी व्रत रखती हैं और आजकल पति भी अपनी पत्नी के प्रेम और उनका साथ देने के लिए व्रत रख लेते हैं। इस दिन श्रद्धापूर्वक व्रत रखने से दाम्पत्य जीवन में खुशियां आती हैं। ये व्रत कार्तिक मास की चतुर्थी को रखा जाता है। करवा चौथ के दिन महिलाएं सोलह श्रृंगार करके पूजा करती हैं और व्रत कथा सुनती हैं। इस दिन भगवान शिव, माता पार्वती, गणेश भगवान और भगवान कार्तिकेय के साथ karwa mata और चंद्रमा की पूजा की जाती है। इस दिन महिलाएं पूरे दिन व्रत रखती हैं और चांद को जल चढ़ाकर व्रत खोलती हैं। पंचांग के अनुसार इस साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि का आरंभ 20 अक्टूबर रविवार सुबह छह बजकर छियालीस मिनट से होगा और 21 अक्टूबर को सुबह चार बजकर सोलह मिनट पर समाप्त होगा। आपको पता है इस साल करवा चौथ पर भद्रा का साया रहने वाला है। ज्योतिष शास्त्रों में भद्रा को अशुभ माना जाता है, ऐसे में शुभ काम करना वर्जित होता है। ज्योतिष विद्वानों के अनुसार करवा चौथ पर 21 मिनट यानी कि सुबह छह बजकर चौबीस मिनट से छह बजकर छियालीस मिनट तक भद्रा का साया रहेगा, क्योंकि सूर्योदय से पहले ही भद्रा काल शुरू हो जाएगा। ऐसे में व्रती सूर्योदय से पहले ही स्नान करके सरगी ग्रहण कर व्रत का संकल्प कर ले। इसके बाद करवा चौथ के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 20 अक्टूबर को शाम पाँच बजकर छियालीस मिनट से सात बजकर दो मिनट तक रहेगा। इस समय पूजा करना शुभ होगा। अब बात करते हैं सरगी के बारे में। मान्यता है कि बिना सरगी के करवा चौथ का व्रत अधूरा है, इसलिए सरगी खाने के साथ ही व्रत की शुरुआत की जाती है। ये सरगी सास अपनी बहू को उपहार के तौर पर देती है और अगर किसी की सास नहीं है तो ससुराल पक्ष से ननद या जेठानी या कोई बड़ा सदस्य इसे दे सकता है। बता दें कि सरगी में सूखे मेवे, मिठाई, फल, मेहंदी, साड़ी, बिंदी, बिछिया के साथ शगुन के तौर पर कुछ चीजें रखी जाती हैं। इस साल करवा चौथ के दिन सूर्योदय छह बजकर छियालीस मिनट पर होगा और सरगी सूरज निकलने के लगभग दो घंटे पहले खाई जाती है। इसलिए करवा चौथ के दिन सुबह उठकर स्नान कर विधिवत पूजा के बाद सुबह चार से साढ़े चार बजे तक सरगी खा लें। इसके बाद पानी पीकर देवी देवताओं का मनन करते हुए व्रत का संकल्प लें और चंद्रोदय तक निर्जला व्रत रखें। और चंद्रोदय के बाद महिलाएं छलनी से चांद को देखने के बाद अपने चांद को देखें, यानी कि अपने पति को देखकर व्रत खोलें। करवा चौथ के दिन छलनी से चांद और पति को देखने को लेकर मान्यता है कि छलनी में हजारों छेद होते हैं, जिसकी वजह से चांद को देखने पर जितने छेद होते हैं उतने ही प्रतिबिंब बनते हैं। अगर छलनी से पति को देखा जाए तो पति की उम्र और ही बढ़ती है, इसलिए मान्यता है कि इस विधि के बिना ये व्रत अधूरा है। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार राजा दक्ष प्रजापति को चांद पर गुस्सा आ गया था, जिसके बाद उन्होंने चांद को श्राप दिया कि तुम कमजोर हो जाओगे और जो तुम्हें देखेगा वो बदनाम होगा। इस श्राप से दुखी चांद रोते हुए भगवान शिव के पास पहुंचे और मदद मांगी, जिसके बाद भगवान शिव ने कहा कि जो भी व्यक्ति कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को तुम्हारा दर्शन करेगा उसके सभी दोष दूर हो जाएंगे और सभी प्रकार के कलंक मिट जाएंगे। करवा चौथ पति पत्नी के प्यार, समर्पण और विश्वास का प्रतीक है। इस त्योहार से जुड़ी पौराणिक कथाएं जैसे सावित्री और सत्यवान की कहानी इस व्रत के महत्व को और बढ़ा देती है। इस दिन माता करवा की विशेष रूप से पूजा की जाती है। इसके साथ ही चांद की पूजा करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है। हम उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही कंटेंट्स के लिए हमारे चैनल Shabd Sanchi को फॉलो करते रहें। धन्यवाद।